पोटैटो चिप्स बनाना घर पे बहुत आसान है, बिल्कुल Uncle chips जैसा मिलता है ना, सेम वैसे ही बनाएँगे। तो मैंने आलू इस टाइप का लिया है, आपके घर में भी ऐसा वाला आलू हो तो ज़रूर लीजिएगा, नहीं तो आप किसी भी प्रकार के आलू से बना सकते हो। बस छोटी मोटी दो तीन बातों का ध्यान रखना होता है। इसका छिलका हटा के अच्छे से मैंने चिप्स काटने वाली मशीन पर जो डिज़ाइन वाला है मेरे पास, इस पर ना अच्छे से स्लाइस हो जाता है, तो इस वजह से मैंने इस पर अच्छे से स्लाइस कर लिए हैं और बहुत अच्छा स्लाइस होता है तो मुझे ना बहुत इसका डिज़ाइन पसंद आता है। तो इस वजह से मैंने आराम से, बहुत ज़्यादा आराम से पाँच ही आलू को अच्छे से स्लाइस कर लिए हैं। और उसके बाद आप सब देख सकते हो मैं इसको धोने के लिए ले जा रही हूँ, तो पानी डाला है मैंने और जब तक धोना है जब तक कि इसका जो गंदा पानी दिख रहा है ये अच्छे तरीके से साफ़ नहीं हो जाता। उसके बाद एक कपड़ा बिछाया मैंने, आपको धूप की आवश्यकता नहीं है, आप इसी तरीके से बना सकते हो। और हाँ, अगर आप चाहो ना तो इसे थोड़ा सा उबाल के और फिर बना सकते हो। मैंने बिना उबाले ही बनाया ताकि हम जल्दी बना सकें, क्योंकि आज के आजकल ना हम सबकी लाइफ ऐसी हो गई है कि हाँ सारा काम जल्दी में ही चाहिए, दो मिनट वाली मैगी की टाइप हो गई है। तो बस इस वजह से मैंने इसको कपड़े से पोंछा है और उसके बाद ना गरम तेल किया है, टेम्परेचर ठीक ठाक था तो इस वजह से मैंने गर्मा गर्म तेल में डाल दिया है आलू को और उसके बाद इसको अच्छे से फ्राई होने दिया है। एक टाइम में आप जितना मात्रा में बनाना चाहो, कढ़ाई में जितना तेल डाला हो उस हिसाब से डालिएगा। और यहाँ पे मैंने आलू को डाल दिया है और उसके बाद आज मैं आपको दिखा देती हूँ, बिल्कुल हाई फ्लेम पे रखा हुआ है मैंने, एक दो बार मैंने इधर उधर पलटा है इसको और उसके तुरंत बाद मैंने ना आँच को एकदम धीमा कर दिया है, आप सब देख सकते हो। और फिर से मैंने आँच के साथ कुछ खिलवाड़ नहीं किया, जैसे मैं आपको बता रही हूँ वैसे ही मैंने इसको बनाया है और वीडियो में कुछ भी चीज़ें मैंने कट आउट नहीं की हैं, तो बस आप सब ना ध्यान से बनाइएगा। यहाँ पे जब ये जैसे ही क्रिस्पी हुआ, धीमी आंच पे कलर चेंज होने लगा, तुरंत मैंने कढ़ाई से बाहर निकाल लिया है। तो आपको भी इस तरीके से थोड़ी देर कढ़ाई में रोक के रखना है कि एक्स्ट्रा ऑयल इसका निकल जाए। आप चाहो तो पेपर भी लगा सकते हो, जो कुकिंग पेपर आता है। उसके बाद उस बैच को निकालने के बाद ना उसी कढ़ाई में मैंने फिर से डाल दिया है। इस टाइम मैंने हाई फ्लेम रखा हुआ है और उसके तुरंत बाद आँच को मैंने धीमा कर दिया है। और जो मैंने पहला बैच तला है उसको मैं आपको दिखा देती हूँ कितना ये क्रिस्पी बना हुआ है। और अभी मैं आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ कि ये कितना क्रिस्पी बना हुआ है। तो इस तरीके से आप भी ध्यान रखिएगा कि धीमी आँच पे बनाइएगा तो आपका भी चिप्स एकदम ना क्रिस्पी बनेगा। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट किया, इसको सेकेंड फ्राई करने के लिए मैंने हाफ फ्राई करके और तुरंत इसको निकाल लिया। ये थोड़ा सा ज़्यादा हाई मतलब फ्राई हो गया है तो कोई बात नहीं, फिर मैंने टेम्परेचर इसका मेंटेन करने के लिए थोड़ी देर फ्रिज में रखा है ताकि ये ठंडा हो जाए, आप पंखे के नीचे भी रख सकते हो। और उसके बाद ना मैं चिप्स तलने लगी थी इसी तेल में, क्योंकि चाय मैंने साथ में बनाया था तो कुछ ना कुछ तो चाहिए था इसके साथ। मैं, मुझे ना ऐसा लग रहा था, वाइब आ रही थी कि पक्का मेरा चिप्स जलेगा आज, तो मैंने सेकेंड ऑप्शन भी तैयार करके रख लिया। और ऐसा आपको कभी नहीं करना है कि आप बी ऑप्शन के बारे में सोचो, आप फर्स्ट ऑप्शन पे ही इतना ज़्यादा एडिक्ट हो जाओ ना कि वो सेकेंड ऑप्शन की ज़रूरत ही ना हमें पड़े। तो चिप्स फ्राई किया और आज बहुत ज़्यादा तेज़ था और तेल भी बहुत ज़्यादा हीट था, तो जैसे ही मैंने इस चिप्स को डाला ना इसमें, तुरंत मेरे सारे के सारे चिप्स ज़्यादा डार्क ब्राउन हो गए, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन हो गए। टेस्ट थोड़ा सा जला हुआ आ रहा था, मतलब कोयला नहीं हुआ है, मतलब ज़्यादा डार्क ब्राउन हो गया तो टेस्ट थोड़ा सा कड़वा आ रहा था। तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है, जैसा मैं आप सबको हमेशा बताती आ रही हूँ कि चिप्स को हमेशा धीमी आँच पे, कम टेम्परेचर पे आपको तलना है ताकि ये क्रिस्पी बने।
और अगर क्रिस्पी बन जाए तो अच्छी बात है, लेकिन बाकी ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बना था, थोड़ा सा जला हुआ है तो उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन हाँ ये प्रॉपर क्रिस्पी बना हुआ है। तो इस तरीके से मैंने तेल से सभी को निकाल लिया है तुरंत। बहुत ज़्यादा टाइम मुझे नहीं मिला क्योंकि जैसे ही मैंने तेल में डाला ये तुरंत के तुरंत जलने लगा, तो फटाक से मैंने निकाला। और जो मैंने फर्स्ट बैच तला था वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बना था, लेकिन सेकंड वाला थोड़ा सा ज़्यादा फ्राई हो गया। तो ऐसी गलती आप सब देख सकते हो कितना क्रिस्पी बना हुआ है। उसके बाद मैंने इसमें डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और उसके बाद इसको अच्छे से कर दिया है मिक्स। और नाउ हमारा जो चिप्स है वो बन के तैयार है। तो आप भी ट्राई कीजिएगा। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thanks for watching.